नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे श्री अमरनाथ की गुफा के रहस्य के बारे में। आपको मैं एक ऐसी कथा सुनाने वाला हूँ। देखो, जो अमरनाथ की कथा है उसके बारे में नहीं बात करेंगे, हम ये जानेंगे कि जो अमरनाथ की गुफा है उसकी खोज कैसे हुई, क्योंकि सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि खोज कैसे हुई, उसके बाद ही अमरनाथ गुफा की जो यात्रा होती है या लोग जाकर वहाँ पर पूजा पाठ जो भी करते हैं जब सीजन आता है तो। तो हम सबसे पहले ये जानेंगे कि जो अमरनाथ की गुफा है वह जो है उसकी खोज कैसे की गई थी, किसने खोज करी थी। यह जानकर आपको काफ़ी आश्चर्य की बात लगेगी कि इसकी खोज किसी मुस्लिम व्यक्ति ने की थी और आज जो है उसके घर परिवार वाले ही अमरनाथ की जो गुफा है उसकी रेख देख उस मुस्लिम परिवार के लोग ही करते हैं। तो यह काफ़ी जानने वाली और रोचक बात रहेगी। इसके बारे में आपको पूरी कहानी बताऊंगा डिटेल में क्या है और कैसे वो लोग यहाँ तक पहुँचे हुए हैं और किस तरीके से अभी वो लोग रेख देख करते हैं। इसके अलावा मैं आपको नौ ऐसे और रहस्य बताऊंगा जो अमरनाथ गुफा है उसके बारे में कि ऐसी यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं जो हमेशा घटती रहती हैं हर साल और कितनी, इसीलिए यहाँ पर जो है हमेशा जाते देखो भीड़ कितनी सारी होती रहती है। तो उसके कारण भी मैं बताऊँगा कि ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आप जाते हो तो वहाँ पर आपको देखने को मिलता है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट में एक बार हर हर Mahadev और जय अमरनाथ जरूर लिखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि बताया गया है कि इस मंदिर के बारे में, इस अमरनाथ गुफा के बारे में बताया गया है, जैसे दो कबूतर की कहानी तो आप सभी लोगों ने सुनी होगी। आज मैं आपको बताता हूँ, यह कहानी तो बात की है, पहले मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आखिर में ऐसा क्या हुआ है जिस कारण से इस धाम की खोज हो पाई थी। तो बहुत समय पहले की बात है, ऐसी मान्यता है कि जो है एक जो है बूटा मलिक नाम का जो है मुस्लिम व्यक्ति था जो कि भेड़ चराता था पहाड़ों में जाकर, और वो पहाड़ों में जाकर भेड़ चढ़ाते चलाते जो है काफ़ी समय जो है बीतता गया। वो वहीं पर गुफा के पास, गुफा के नीचे आसपास जो है चराते रहते थे भेड़। लेकिन कुछ समय के बाद जो है उनकी जो है एक भेड़ जो है गायब हो जाती है, मतलब उसको ढूंढते ढूंढते वो जो है पहाड़ पे चढ़ते हुए जो है इस गुफा तक पहुंचते हैं। जब लोग इस गुफा के पास पहुंचने ही वाले होते हैं तभी रास्ते में देखते हैं सामने गुफा तो दिखाई देती है उनको, लेकिन वो देखते हैं कि एक साधु उधर उस गुफा से आ रहे होते हैं। अब गुफा में, गुफा से साधु आ रहे हैं, सामने उनसे पूछते हैं कि मेरी जो है भेड़ देखी क्या? साधु ने उनको बोला कि जो है इतने ऊपर तुम आ गए हो पहाड़ पे और जो है यहाँ पर जो है इतनी ज़्यादा बर्फ़ है तो तुम्हें ठंड लग जाएगी। तो जो साधु महाराज होते हैं उनके हाथ में एक सीकड़ी होती है, सीकड़ी मतलब हाथ सेकने का जो आग जलती रहती है जिसमें, वो देकर साधु महाराज इनको चले जाते हैं। साधु महाराज इतना ही बोलते हैं सीकड़ी, और ये देखते हैं तो उसमें आग रहती है तो अपना हाथ वगैरह सेकते हैं, फिर अपनी जो है जो भीड़ होती है उसको ढूंढते हैं किसी तरीके से और उसके बाद ये नीचे आ जाते हैं। लेकिन होता क्या है कि जब ये घर पहुंचते हैं अपने जो ये बूटा मलिक जी हैं, ये जब अपने घर पहुंचते हैं उस सीकड़ी को लेकर, जब घर पहुंचते हैं सारी भेड़ वगैरह को लेकर, वो देखते हैं जो है देखते हैं कि जो सीकड़ी है उसमें आग है, थोड़ा थोड़ा सा घर पे भी सेक लेता हूँ अपना हाथ वगैरह।
बहुत तेज़ आग थी उसमें। लेकिन वो ये भी नहीं सोच पाए थे जब उनको साधु महाराज ने दिया था वो सीकड़ी, तो ये भी नहीं सोच पाए कि आखिर में ऐसा हुआ कैसे कि जो है इतनी पहाड़ों पर जाकर जहाँ इतनी ज़्यादा बर्फ़ जमी हुई है वहाँ पर कैसे आखिर में जो है इतनी ज़्यादा आग रही होगी। वो ये भी नहीं सोच पाए उस समय, क्योंकि भगवान की लीला थी सब कुछ। और उसके बाद जो है वो जैसे ही जाकर अपने घर में सीकड़ी को देखते हैं, उसमें देखते हैं तो मतलब उसमें आग तो है ही नहीं, उसमें आग की बजाय पूरा का पूरा सोने से भरा हुआ है। अब यह बात उनको जो है हजम नहीं हुई। वो जो है अगले दिन सुबह उठकर जो है भागते हुए जाते हैं जो है अमरनाथ गुफा की तरफ जो है वहाँ पर जाकर देखते हैं गुफा उनको दिखाई देती है, लेकिन कोई साधु दिखाई नहीं देता। लेकिन गुफा की तरफ जैसे वो बढ़ते हैं सामने उनको जो है ये जैसे शिवलिंग आप देख रहे हैं, ये शिवलिंग उनको दिखाई देती है। और शिवलिंग ऐसी दिखाई देती है, वो देखते ही वो दंग रह जाते हैं कि इस शिवलिंग की खास बात ये थी कि शिवलिंग जो है एक गुफा के अंदर बनी हुई है, गुफा के अंदर बनी हुई है और गुफा चारों तरफ से बंद है। ना पानी आने का स्रोत है, ना बर्फ़ का कोई वहाँ पर कोई ऊपर तो बर्फ़ पड़ी हुई है, लेकिन जो है पानी का जब कोई स्रोत नहीं है तो गुफा के अंदर शिवलिंग बना कैसे। वो जो है काफ़ी परेशान हो जाते हैं सारी बातों को लेकर। और वहाँ पर जाकर मतलब उनको ये चीज़ तो पता लग जाता है कि यहाँ पर कुछ तो जो है ऐसा है जो मुझे नहीं समझ में आ रहा है। तो वहाँ से आते हैं और बूटा मलिक जी जो है नीचे आकर जो है अपने गांव में जाकर जो है सभी लोगों को बताते हैं कि मैं ऐसे ऐसे मेरे साथ हुआ है और ऐसी ऐसी चीज़ें हुई हैं। और अंततः वहाँ पर जो है एक शिवलिंग बना हुआ है सफ़ेद रंग का जो है। तो गांव के लोग जो है जाते हैं वहाँ पे और उसके बाद जाने के बाद देखते हैं कि तो वहाँ पर देखते हैं भगवान भोलेनाथ का बड़ा सा शिवलिंग। और उसके बाद से ही ऐसी मान्यता है। तो ये थी उनकी खोज की कहानी। और उसके बाद से ही ऐसी मान्यता है कि वहाँ पर जो है पहली बार जो है उसके जब ये खोज हुई थी उसके तीन साल बाद जो है पूरी कहानी निकल के आई सामने। फिर पुराणों में देखा गया कि कैसे कैसे क्या लिखा हुआ था, तो वो यही जो है जगह थी, यही अमरनाथ की जो कहानी थी यहीं पर सुनाई गई थी अमरनाथ कथा। यहाँ पर जो है उसके बाद जब ये सब कुछ हो जाता है उसके तीन साल बाद से जो है अमरनाथ की यात्रा का प्रारंभ होता है। तो यह थी इनकी खोज की कहानी जो अमरनाथ की मैंने आपको बताई। अब बात करते हैं अगले रहस्य के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, यहाँ पर जैसे दो कबूतरों के बारे में बताया जाता है कि दो कबूतर हैं, हमेशा ही रहते हैं वहाँ पर। लेकिन एक ख़ास बात ये भी है कि वो कबूतर किसी किसी को दिखाई देते हैं। आप भी जाओगे शायद आपको दिख जाएं, लेकिन ये जानने वाली और समझने वाली ये बात है इस गुफा की कि वहाँ पर जो है हमेशा जो है बर्फ़ पड़ी रहती है। और ये वहाँ पर ना कोई आटा चावल डाल के डाल के जाता है कबूतरों को पूरे सीजन के लिए, कि सिर्फ दो ही कबूतर उस गुफा के अंदर रहते हैं और ये सबको ज़्यादातर लोगों को दिखाई दे देते हैं। और ऐसी मान्यता है ये जो दो गुफा, जो दो कबूतर हैं ये माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ हैं। तो ऐसी ये भी है कि ये जो दो, दो कबूतर वहाँ पर अभी भी विराजमान है वहाँ पर, उसी के कारण से शिवलिंग बनता है, ऐसी मान्यता है। और वो शिवलिंग इसीलिए बनता है और उसके बाद पता है आपको ऑटोमेटिक शिवलिंग गायब भी हो जाता है। तो एक तो वही ये बात होगी कि जो कबूतर है उसका रहस्य बहुत बड़ा माना जाता है।
उसके बाद बात करते हैं शिवलिंग की। शिवलिंग का मैंने आपको पहले ही बता दिया, कहानी में बता दिया कि शिवलिंग एक अलग सी बात है कि शिवलिंग आप देख रहे हैं चारों तरफ जो है बर्फ़ पड़ रही है, लेकिन गुफा के अंदर शिवलिंग बनना बहुत ही आश्चर्य की बात है। और इस तरीके से और एक ख़ास बात ये भी है, जो शिवलिंग बनता है वहाँ पर अमरनाथ में, वो शिवलिंग जो बनेगा वो एक ऐसी बर्फ़ से बनता है जैसे हम नॉर्मल देखते हैं बर्फ़, उस तरीके से बर्फ़ से नहीं बनता है शिवलिंग। वह एक ऐसी कच्ची बर्फ़ बनती है, अगर आपको उसको छूओगे, इसीलिए जो है वहाँ पर शिवलिंग को जो है छूने से दूर ही पहले लगा दिया जाता है, लोहे का पूरा जंजाल लगा देते हैं कि आप शिवलिंग को छू भी ना पाएँ। उसका कारण ये है कि आप शिवलिंग के पास जाएंगे, शिवलिंग को छूने की कोशिश करेंगे, शिवलिंग के छूने को वो जो बर्फ़ होती है वो कच्ची बर्फ़ होती है, जैसे आपको ऐसा लगेगा बिल्कुल हल्की बर्फ़ होती है, उसको आप छुएंगे तो वो थोड़ा डैमेज भी हो सकता है। इसलिए जो है उस शिवलिंग को कोई भी छू नहीं सकता और वह शिवलिंग अपने आप बनता है और अपने आप गायब हो जाता है। आपको यह भी जानकर हैरानी होगी कि ये जो अमरनाथ की गुफा है, यहाँ पर जो है भगवान भोलेनाथ के साथ साथ माता जो पार्वती हैं उनका जो है शक्तिपीठ भी स्थित है। तो यहाँ पर माता पार्वती का जो है इसी गुफा में शक्तिपीठ भी स्थित है। और आप सभी को अगर पता होगा जो देवी माता हैं उनके जो है टोटल इक्यावन शक्तिपीठ हैं। इक्यावन शक्तिपीठ में से यहाँ पर जो है पार्वती शक्तिपीठ की स्थापना की गई है इसी गुफा में। और यहाँ पर ऐसी मान्यता है, जब माता जो सती थी उनका जब इक्यावन शक्ति इक्यावन खंडों में उनका जो है शरीर का जो है अलग अलग जगह पर जहाँ जहाँ भी उनके शरीर के खंड गिरे थे, उनमें से जो स्थान है यहाँ पर जो अमरनाथ की गुफा है, यहाँ पर जो स्थान जो कंठ गिरा था उसे यह कहते हैं यहाँ पर कंठ गिरा था। तो यहाँ पर जो है माता पार्वती का बहुत ही पवित्र स्थान माना जाता है और उनका जो है इक्यावन शक्ति पीठों में से ही पार्वती शक्तिपीठ इस गुफा में स्थित है। इसके बाद आपको बता दूं कि जैसे कि आप सभी को पता है कि माता पार्वती ने जो है भगवान भोलेनाथ से एक सवाल पूछा था, तभी यह सब कुछ की कहानी शुरुआत होती है। तो जो माता पार्वती थी उन्होंने पूछा था कि अपने जो गले में जो गले में आप मालाएं पहनते हो कौन है? तो भगवान भोलेनाथ ने माता पार्वती को बहुत अच्छा जवाब दिया था कि जब जब देवी आप ही आप ही जब जो है अपना शरीर छोड़ती हैं, त्याग देती हैं या मृत्यु हो जाती है आपकी, तब मैं आपकी याद में जो है उसकी जो है एक मुंड माला बना लेता हूँ और उसी को मैं पहन लेता हूँ। उसके बाद ही जो है भगवान भोलेनाथ के ऊपर जो है माता पार्वती जिद पे अड़ गई कि मेरे को जो है अमरत्व की कहानी सुननी है, कि अब मेरे को नहीं मरना है, अब मैं नहीं मरना चाहती, अब मेरे को अमरत्व की कहानी सुनाओ। उसके बाद ये सब कुछ सामने निकल के आता है। बात करते हैं अगर इसी रहस्य के बारे में, इस जो जो गुफा है इससे पहले भगवान भोलेनाथ जब कथा सुनाने वाले होते हैं तो आप सभी को ये जानकर काफ़ी हैरानी होगी कि जो है भगवान भोलेनाथ अपने साथ कुछ भी अंदर नहीं ले गए थे। तो जैसा अपना सरीसृप हो गया, नंदी हो गया, यहाँ तक कि गणेश जी भी हो गए, सबको जो है उन्होंने वहाँ पर पहुँचने से पहले सब कुछ छोड़ दिया था। यहाँ तक कि अपने माथे पर जो है चंदन चंदन बाड़ी जो है वहाँ पर नाम की जगह है, तो वहाँ पर अपना जो है माथे पे यहाँ पर की जो चंद्रमा है वो सब कुछ उन्होंने वहाँ से अपना निकाल दिया था। उसके बाद ही जो है माता पार्वती को ले जाकर अमरनाथ गुफा में जो है उन्होंने कथा सुनाई थी। इसके बाद अगर बात करते हैं इस गुफा की और रहस्य के बारे में, तो आता है इसका नाम अमरनाथ गुफा। अमरनाथ गुफा क्यों? आप सभी को पता है माता पार्वती ने जो है जिद किया था भगवान भोलेनाथ को जो है अमरत्व की जो है कथा सुनाने के लिए। उसके बाद भगवान भोलेनाथ ने सुनाया भी माता पार्वती को, लेकिन माता पार्वती नहीं सुन पाई क्योंकि वो सो गई थी। और सुना किसने? दो कबूतरों ने। आप सभी को पता है वही ये दो कबूतर आप वीडियो में देख सकते हैं। इन्होंने वो पूरी की पूरी कथा सुनी और वो अमर हो गए। और अमर इस तरीके से हुए हैं कि आज भी ये जो है भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती के रूप में इस गुफा में आपको देखने को हमेशा मिलते हैं। बाकी आप शिवलिंग के दर्शन लाइव आप कर सकते हैं। इस तरीके से कुछ शिवलिंग बनता है। कुछ ऐसी मान्यताएं भी हैं कि कई बार जो शिवलिंग होता है वह शिवलिंग वहाँ पर जो है दो तीन बन जाते हैं और कुछ के रूप ऐसे होते हैं जैसे शिवलिंग बना हुआ भगवान भोलेनाथ का, इसके साथ में ही जैसे बर्फ़ का ही शिवलिंग बनता है वहाँ पर जो है जैसे माता पार्वती का रूप लेते हैं, गणेश जी का रूप लेते हैं। तो ऐसी कई बार मान्यताएं देखने को मिली हैं कि वहाँ पर जो शिवलिंग के साथ साथ जो भगवान भोलेनाथ का पूरा परिवार है उनका भी जो है एक रूप देखने को वहाँ प्रतिमाएं जो हैं बर्फ़ के द्वारा अपने आप बन जाती हैं। यह भी काफ़ी रहस्य की बात है कि एक शिवलिंग बन रहा है, उसके बाद जो है और प्रतिमाएं बन रही हैं। तो, तो इस तरीके से सब कुछ एक रहस्यमय इस गुफा के बारे में माना जाता है। तो ये थी पूरी जो है हमारी जर्नी इस वीडियो के बारे में। कैसी लगी आपको वीडियो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट में एक बार हर हर Mahadev जय अमरनाथ ज़रूर लिखें। हर हर Mahadev, ओम नमः शिवाय।